हेलो फ्रेंड्स, Paushtik Pakwan किचन में आपका स्वागत है। यहाँ पर आप पिसा हुआ पालक बथुआ देख रहे हैं फ्रेंड्स, साथ में मटर के दाने। तो यहाँ पर आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक बथुआ मटर के दाने की सब्ज़ी, जो कि काफ़ी हेल्दी और काफ़ी टेस्टी है। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो पालक और बथुआ दोनों लेकर उसको बॉईल करके पीस लिया है और ढाई सौ ग्राम मटर के दाने छील लिए। और इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आयरन की पेन चढ़ा दी फ्रेंड्स, और इसको मैं देसी घी से बनाने जा रही हूँ। आप चाहें तो कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। देसी घी से ये सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनती है। बथुआ और पालक और मटर की सब्ज़ी खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, आप बना के देखिए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर मैंने पैन के अंदर देसी घी ऐड कर दिया है। बहुत हेल्दी होती है सब्ज़ी और टेस्टी भी बहुत, और इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। घी गर्म होने पर यहाँ पर मैंने एक टीस्पून यहाँ पर जीरा ऐड कर दिया है। इस सब्ज़ी को मैंने बहुत कम मसालों में बनाया है, लेकिन इस तरह से अगर आप ये सब्ज़ी बनाएंगे तो आपको काफ़ी टेस्टी लगेगी। और इन दिनों में जैसा कि आपको पता है विंटर्स में पालक बथुआ बहुत आते हैं। जीरा चटक जाने के बाद यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्च काट के रखी थी, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। अगर आप चाहें तो इसके बाद आप इसमें प्याज डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ। एक बड़ा प्याज कट करके वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है एक टेबल स्पून। इस तरह से जब ये सब्ज़ी बनाई जाती है तो बहुत अच्छी लगती है। aloo matar palak और पालक की सब्ज़ी और मटर पालक की सब्ज़ी पहले मैं चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, उसकी लिंक भी मैं शेयर कर दूँगी तो आप लोग देख सकते हैं। लहसुन अदरक भी अच्छे से सिक चुका था, तो यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून हल्दी, एक टेबल स्पून पिसी लाल मिर्च और एक ही टेबल स्पून यहाँ पर मैंने पिसा हुआ धनिया ऐड कर दिया है। यहाँ पर मैं फ्रेंड्स ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं कर रही हूँ, सिंपल मसालों में ये सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनती है। और आयरन की कढ़ाई में बनाने पर इसकी पौष्टिकता और ज़्यादा बढ़ जाती है। मसाले अच्छे से सिक चुके थे तो थोड़ा सा इसमें यहाँ पर मैंने पानी ऐड कर दिया ताकि मसाले जले नहीं। मसाला अच्छे से सिक चुका है तो अब इसमें यहाँ पर मैं टमाटर ऐड करूँगी। दो टमाटर यहाँ पर मैंने लेके पीस लिए थे तो वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर आपने देखा फ्रेंड्स, मैंने कोई भी साबुत गरम मसाले नहीं लिए हैं। मैं इसमें लास्ट में पिसा हुआ गरम मसाला ऐड करूँगी। अगर आप चाहें तो प्याज और साबुत मसाले भी इसमें ऐड कर सकते हैं। टमाटर डालने के बाद यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून नमक भी इसमें ऐड कर दिया है। नमक और मिर्च ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सब्जी के अंदर लें। इसको मैं थोड़ा सा ढक के पका लेती हूँ, टमाटर अच्छे से पक जाएंगे, उसके बाद इसमें हम फिर मटर ऐड करेंगे। तो ये देखिए टमाटर भी काफ़ी अच्छे से सिक चुके हैं, मसाला हमारा बिल्कुल सिक के रेडी हो चुका है। तो अब जो मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम मटर के दाने लेके रखे थे छील के, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इन दिनों में मटर भी खूब आ रहे हैं फ्रेंड्स, और कैल्शियम का तो ये खजाना है। तो आप इन तीनों को मिक्स करके बनाइए तो आपको ये सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी और काफ़ी हेल्दी मिलेगी फ्रेंड्स। आप चाहें तो इसमें और दूसरी हरी सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं पालक के साथ। तो थोड़ा सा यहाँ पर मैंने पानी डाला है।
मटर के दाने भी काफ़ी जल्दी बन जाते हैं, काफ़ी जल्दी पक के तैयार हो जाते हैं। थोड़ा सा हम इसको ढक के पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे। दो मिनट में हमारे मटर के दाने भी सीख चुके हैं। ये देखिए, बहुत ज़्यादा हमको इसको नहीं मतलब सॉफ्ट करना है। अगर ज़्यादा सॉफ्ट करना हो तो आप पालक के साथ ही मटर के दाने भी बॉईल कर सकते हैं। एक चम्मच यहाँ पर मैंने पिसा हुआ गरम मसाला लिया है। साबुत गरम मसाले मैंने इसमें ऐड नहीं किए हैं। बहुत सारे साग की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे शेयर की हुई है फ्रेंड, जैसे कि chane ka saag, वो भी आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है, तो उसकी लिंक भी मैं शेयर कर दूंगी, तो आप लोग देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर पिसा हुआ गरम मसाला डालने के बाद यहाँ पर मैंने पिसा हुआ पालक और बथुआ भी इसमें ऐड कर दिया है। ढाई सौ ग्राम पालक और ढाई सौ ग्राम बथुआ इक्वल क्वांटिटी में लिया था मैंने। अच्छे से मैं इसको मिक्स कर देती हूँ। एक बार आप ये फ्रेंड सब्ज़ी इस तरीके से बना के देखिए, आप लोग काफ़ी पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैंने मटर, पालक, बथुआ, ग्रेवी सब अच्छे से मिक्स कर दिए। अब थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। आधा गिलास के लगभग इसमें मैंने पानी ऐड किया है। अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें और ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन वैसे इसकी गाढ़ी क्वांटिटी अच्छी लगती है सब्ज़ी की। अगर आप इसको पतला करना चाहें तो पानी ऐड कर सकते हैं, ठीक रखना चाहें तो फिर आधा गिलास पानी इसमें काफ़ी हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको ढक दिया था फ्रेंड्स, और मैंने इसको काफ़ी देर बॉईल किया। ये देखिए अच्छे से हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। आप चाहें तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं और आलू भी ऐड कर सकते हैं। aloo matar palak की सब्ज़ी मैंने अपने चैनल पर शेयर किया, आप लोगों ने काफ़ी उसको पसंद किया था, तो उसकी लिंक भी मैं शेयर कर दूंगी। और ये सब्ज़ी फ्रेंड्स चपाती, पराठे, बटर नान के साथ, चावल के साथ, सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो आप इसको किसी के साथ भी बना के खा सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसमें देसी घी ऊपर से और ऐड किया। जब भी आप ये सब्ज़ी खाएं तो ऊपर से देसी घी और डालें तो आपको और ज़्यादा अच्छा लगेगा। देसी घी से सब्ज़ी का स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको डिश आउट कर लिया। देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है फ्रेंड्स ये सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरह से ये हेल्दी टेस्टी सब्ज़ी बनाइए, खाइए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thanks friends.